गमगीन हुदे के साथ, अश्रुपुन नेत्र के साथ, आज पूरा देश इन वीर जवानों को सलाम कर रहा है। हमारे देश के वीर हैं ये, जिने आज हम सब सादर नमन कर रहे हैं। और देशवासियों के इस दुख्म के साथ जुड़ रहे हैं। खुद प्रधार मंत्री नरेंद्र मोदी जो पालम एरपोर्ट पहुँचे हैं, इस वक्त हमारे इन देश के वीर सबूतों को शधान्जली अर्पित करने के लिए, देश के लिए एक अपूर नियक्षती है ये, जब हमारे देश के प्रथम चीफ आफ डिफेंस स्टाफ उनक इन वीर सबूतों को शधान्जली अर्पित करते हुए, प्रधार मंत्री के साथ रक्षा मंत्री राजनात सिंह, और ये शधान्जली प्रधान मंत्री की ओर से नहीं बलकि पूरे देश की ओर से प्रधान मंत्री अपने इन वीर सबूतों को देश के इन बलिदानियों को अ आश्ट्रुनायक बलिदानियों को विनम शद्धान्जली दे रहे हैं। और राष्ट्र के लिए अपूर्णियक शद्धान्जली अर्पित करते हुए। को भी शद्धान्जली देते हुए पधान्मंत्री। इस दुरघटा में सीटीयस के साथ अनिव बारा लोग हैं जो शहीद हुए हैं। इनमे जनरल विपिन रावत, उनके पत्नी के अलावा, ब्रिगेटियर एलेस लिटर, लेटनें करनल हरचिंदर सिंग, विंक कमांडर पीयस जोहान, स्कौर्डन लीडर केस सिंग, नायक गुर्सेवक सिंग, नायक जितेंद्र कुमार, लांस नायक विवेक कुमार, लांस न साई तेजा, जुनियर वारंट ओफिसर तास, जुनियर वारंट ओफिसर एप्रदीप और हवलदार सत्पान, इन सभी को विधान मंत्री नरेंद्र मोधी पूरे देश की ओर से विनम्र शधांचली दे रहे हैं, ये शूरवीर हैं, ये वीर सपूत हैं, जिनोंने देश भक को जिया और इसी जजबे के लिए कुर्बान हो गए, देश के लिए अपनी जान बलिदान कर दी, और आज तिरंगे में लिप्ता इनका पार्थिव शरीर, देशवासियों के आँखों में अश्रुत उला रहा है, लेकिन साथ ही ये संदेश आत्म साथ करने का भी आहवान क कि देश भक्ति के लिए जियो, देश के लिए जियो, देश भक्ति के जजबे के साथ जियो, और इसी संदेश को आज हम सब के लिए जरूरी है आत्म साथ करना, तभी देश के प्रधान सेवक, प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी, देशवासियों के ओर से इन सभी को नमन कर देश के लिए एक भावुक्षन है जब एक साथ अपने वीरसपूतों को देश ने खोया, ऐसे में इनके परिवार जन, इनके परिजनों के साथ उनका दुख साचा करते हुए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी. यह ऐसे क्षर हैं, यह ऐसे पल हैं जब दिल में बहुत एहसास उमरते हैं, बहुत से विचार उभरते हैं, लेकिन मौन शब्द बड़े संदेश देते हैं. प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी इस वक्त इनी परिजनों के पती देशवासियों की कृतग्यता प्रदर्शित करते हुए. देश के लिए इन वीर सबुतों का बलिदान, इन परिवार जन का भी बलिदान बहुत बड़ा है. इनोंने अपने परिवार के जन को खोया, लेकिन इन सब की आँखों में नमी के साथ एक गौरव भी है, एक गर्व का एहसास भी है. और इन सब के पती आज देश की ओर से कृतग्यता अर्पित कर रहे हैं प्रधान मंत्री मरेंद्र मोदी. आज एक अफसर जब पुरा देश इन्हें सलाम कर रहा है, एक अफसर जब इन वीर बलिदानियों को पुरा देश इनके पती कृतग्यता महसूस कर रहा है, पुरा देश इनके बलिदान को समझते हुए, इनसे देश भक्ति का सबक सीख रहा है. प्रधान मंतिय नरेंद्र मोदी ने भी संपूर्ण देश की ओर से इन्हें शद्धानचले अरपित की है इनके परिवारजन के परतिकर तग्यता अरपित की है क्योंकि इनका बलिदान देश के लिए गया है ये देश भक्ती का जो सबक सबको सिखा रही है आज हमें उसे आत्म साथ करना चाहिए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के साथ रक्षा मंत्री राजनात सेंग तीनों सेनाओं के प्रमुक जिन्होंने देशवासियों की ओर से अपने इन शूर वीरों को शधान चली अरपित की है पालम एरपोर्ट से ये सीधे दृष्य आप देख रहे हैं शुधान चली अरपित कर प्रधान मंत्री प्रस्थान कर रहे हैं पालम एरपोर्ट से यहां पार्थिव शरी रखे गए हैं और इन पार्थिव शरीरों में जेनरल विपिन रावत उनकी पत्नी मधुलिका रावत का प्रस्थान कर देख रहे हैं